मैं बस एक चीज जानना चाहती हूँ कि जब आपको सच में किसी इनसान से या चीज से चोड़ पहुँची हो या परिस्थितियों से या लोगों से तो अगर हमने चीजों को बात करके सुलजाने की एक कोशिश कर ली हो तो उनसे दूरी बना लेना कितना सही या गलत होगा पिशली बार ऐसा कब हुआ था जब किसी ने आप पर चाकू लेकर वार किया था कभी नहीं है न अच्छा पिशली बार आपको कम से कम किसी ने पिंच चुबाया था नहीं आपको इग्णोर कर दिया यह अच्छा नहीं हुआ तो जब आप चोट पहुंचाने की बात करती हैं तो कोई आपको शारेरिक चोट पहुँचा सकता है आपको जखमी कर सकता है वो एक अलग बात है मानसिक रूप से सारी पीड़ा आपकी वज़े से हो रही है किसी और की नहीं अपनी वज़े से कोई कुछ कर रहा है जो उन्हें पसंद है और आपको चोट पहुंच रही है हम उस पर आएंगे पर पहली बात यह कि आपको चोट क्यों पहुंच रही है अगर आप भागने लगी तो आपको हर किसी से भागना पड़ेगा क्योंकि हर कोई आपको चोट पहुंचाएगा ऐसा कोई perfect इंसान नहीं होता जो आपको दुख नहीं देगा हर इंसान आपको दुख देगा अगर आप किसी perfect सफेद घोले पर बैठे राजकुमार का इंतिजार कर रही है तो ऐसा कोई आदमी नहीं होता मेरा विश्वास कीजिए आप कर सकती है मैं या बहुत टाइम से हूँ ऐसा कोई आदमी या औरत नहीं है जो जो परफेक्ट हो मैं चाहता हूँ कि आप पीछे मुड़ कर देखें आज आप यहाँ गुजरात में हैं तो यहाँ कृष्णि के लिए इतने बड़े बड़े उच्जव होते हैं मैं कह रहा हूँ ऐसा आदमी भी उनके लिए ठीक नहीं था उनके आसपास वालों के लिए तो कहीं पर भी कोई परफेक्ट इंसान नहीं होता तो वो वो आपको दुख नहीं देते वो बस वही कर रहे हैं जो उन्हें सबसे बड़िया आता है आपको चोट पहुँच रही है न जट तक कि वो आप पर वार नहीं कर रहे है अगर वो आपको चाकू से मारने लगे तो आपको बिलकुल दूर जाना चाहिए वहाँ नहीं रहना चाहिए पर वो कुछ बोल रहे हैं वो जो बोल रहे हैं वो क्यों बोल रहे हैं उन्हें बस उतना हीं पता है हाँ या नहीं आपको किसी माहौल में नहीं रहना होता है इसलिए नहीं कि आपको कोई दुख पहुचा रहा होता है बल्कि इसलिए कि कुछ माहौल ऐसे होते हैं जो आपको कारगर नहीं होने देते मैं कुछ करना चाहता हूँ एक खास माहौल में ये कारगर नहीं होगा तो मैं अपनी उर्जा वहां बर्बाद नहीं करना चाहता मैं कहीं और चला जाओंगा पर इसलिए नहीं कि वो मुझे चोट पहुँचाएंगे, अगर वो आपको शूट करने वाले हैं तो आपको दूर जाना चाहिए, नहीं तो क्यों?